हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर अगेन बात कर रहे हैं किसके, Paramount Communications Ltd की। तो देखिए मार्केट में आज अच्छी खासी तेजी थी, स्मॉल कैप इंडेक्स लगभग जितना कल गिरा था और उतना लगभग लगभग बंद होता हुआ नजर आया। सेम मिड कैप की बात करें या दूसरे इंडेक्सेस की बात करें और पूरे मार्केट की बात करें तो मोस्टली चार से पाँच परसेंट के रिटर्न हर एक के पोर्टफोलियो में मिनिमम से मिनिमम यहाँ पर ऐड आज की डेट में हुए होंगे, ठीक है, जिन्होंने होल्ड करके रखा होगा। अब बात हम किस चीज़ की कर रहे हैं, अब हम बात यहाँ पर उस चीज़ की कर रहे हैं कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मार्केट रिकवर यहाँ पर होती हुई नजर आई आज, ठीक है। रिकवर इन द सेंस ये मत मान लीजिएगा कि रिकवर हो गई है या नहीं हो गई है, ठीक है। इससे रिलेटेड आप चाहेंगे तो वीडियो बना देंगे, है ना। बट अभी हम बात करेंगे पैरामाउंट कम्युनिकेशन की। तो मार्केट इतनी रिकवर हुई बट स्टिल यहाँ पर आप देखोगे पैरामाउंट कम्युनिकेशन आज गिरता हुआ नजर आया। इसके पीछे की वजह क्या है, ठीक है, तो यहाँ पर हम थोड़ा सा वीडियो में आगे बढ़ेंगे और जानेंगे, ठीक है, कि यहाँ पर क्या होता हुआ नजर आया है, ये शेयर क्यों गिरता हुआ नजर आया और शायद और भी क्या गिरावट आ सकती है इस शेयर में, या फिर यहाँ से बाउंस बैक हो जाएगा। क्या इसके फंडामेंटल खराब हो गए हैं, जहां पर सारे स्टॉक्स रिकवर हो गए थे वहां पर ये स्टॉक्स अकेला यहाँ पर LOWER CIRCUIT के आसपास बंद होता हुआ नजर आया, वो सब चीज जानते हुए नजर आएंगे। बट बिफोर द वीडियो में आगे बढ़े, हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे channel I am small cap investor channel को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें, चीजों को सीखने पे फोकस करो। और सीखने के लिए मैं हमेशा कहता हूं कि इन वीडियोस को जाके देखें, आप इन वीडियोस को जाके देखेंगे, ओके, रिपीट करेंगे तो मुझे नहीं लगता कि इससे ज्यादा नॉलेज आपको कोई और मिलती हुई नजर आएगी। बाकी दूसरी हम बात करें तो आप और बारीकी तरीके से सीखना चाहते हैं, क्योंकि दस मिनट की वीडियो में ज़्यादा यहाँ पर बात नहीं कर पाते, बट स्टिल बारीकियां सीखना चाहते हो तो बारीकियां के लिए आप क्या कर सकते हो, आप हमारे कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है, जहाँ पर पच्चीस हजार रुपये के कोर्स में हम आपको पूरा का पूरा चार्ट पढ़ना सिखा देते हैं, टेक्निकल, फंडामेंटल, ओके, यहाँ पर सब चीज़ सिखाते हैं, कब कौन सा शेयर लेना चाहिए, कब बेचना चाहिए, वो सब चीज़ आपको समझ में आएगी। जैसे कि हम बात करें यहाँ पर तो ये बाईस रुपये तेईस रुपये पे ये स्टॉक्स बताया था और उसके बाद लगातार भागता हुआ नजर आया, ऐसा क्यों, और वो भी कम टाइम के अंदर अंदर, एक सवा साल डेढ़ के अंदर अंदर, तो वो सब चीज़ हम यहाँ पर बताते हुए नजर आते हैं। और double eight six zero five four zero five zero one eight one six nine two six one zero three seven नीचे डिस्क्रिप्शन में नंबर है, कांटेक्ट कर सकते हो। और साथ में किसी को काम करना है तो यहाँ पर आप हमारे काम भी कर सकते हो। तो पैरामाउंट कम्युनिकेशन की सबसे पहले बात कर लेते हैं। तो पैरामाउंट कम्युनिकेशन क्या हम पहली बार वीडियो बना रहे हैं या हमने इससे पहले भी वीडियो बनाई है, तो एक बार देख लेते हैं। तो पैरामाउंट की बात करें तो पैरामाउंट की वीडियो मैंने कम से कम दस से बारह वीडियो यहाँ पर बनाई है, ठीक है। आपको अगर यहाँ पर देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि इस वीडियो को मैं लगभग लगभग बीस रुपए से बनाता हुआ आ रहा हूँ, ठीक है। और यहाँ पर देखिए पैंतालीस रुपए पैसा डबल है ना, पैरामाउंट केबल तो मतलब आधा ही होगा है ना, तेईस रुपए के आसपास। यहाँ देखिए तेईस रुपए का पेनी स्टॉक्स, यहाँ पर देखिए पैरामाउंट, पैरामाउंट तीस रुपए, चालीस रुपए, और फिर उसके बाद यहाँ पर देखिए किस तरीके से यहाँ बार बार वीडियो बनाई गई और अच्छा खासा पैसा बनता हुआ नजर आया, ठीक है।
तो पैरामाउंट की बात करें, बाईस तेईस रुपए से यहाँ पर आप देखोगे तो लगभग इधर भागा है तो 425% के रिटर्न आपको मिलते हुए नजर आए। पहली बात। दूसरी बात, अब यहाँ पर जो हम बात करने वाले हैं कि मार्केट में गिरावट हुई बट स्टिल मार्केट में तेजी हुई, बट ये शेयर आज LOWER CIRCUIT में था, इसके पीछे का रीजन क्या है, ठीक है, वो यहाँ पर डिस्कस करेंगे, बट कंपनी के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। तो देखिए, पैरामाउंट कम्युनिकेशन वायर के बिजनेस में, केबल के बिजनेस में, पावर के, टेली कम्युनिकेशन वायर, रेलवे वायर से रिलेटेड काम करती हुई नजर आती है। इनकी वेबसाइट पर जाओगे तो इनके प्रोडक्ट्स आपको समझ में आएंगे कि अलग-अलग तरीके के यहाँ पर टेलीकॉम वायर जो फाइबर से रिलेटेड है, पावर केबल, कंट्रोल केबल, ये सभी तरीके के यहाँ पर वायर बनाती हुई ये कंपनी नजर आती है, ठीक है। साथ में अगर आप इसके बारे में जानोगे, इसके क्लाइंट के बारे में आपको आइडिया आता हुआ दिखाई देगा, ठीक है, आपको सब कुछ पता चलती हुई नजर आएगी। देखिए जितने ही बड़े-बड़े यहाँ पर नाम है, ये सारे के सारे इसके क्लाइंट है, ठीक है। तो इसरो से लेके सारे के सारे बड़े-बड़े। तो कंपनी क्या है, अच्छा काम कर रही है, बिल्कुल डेफिनेटली अच्छा काम कर रही है। और यहाँ पर देखिए 27 के पी पे मिल रहा है, इंडस्ट्री का पी 25 का है, थोड़ा सा महंगा नजर आता है, बट स्टिल याद रखिए चीजें अच्छी होती है ना तो थोड़ी महंगी नजर आती है। और ऊपर से करेक्ट भी हुआ है, एक सौ सत्रह रुपए से यहाँ पर सत्ताईस रुपए पे आया तो करेक्ट भी हो चुका है। पच्चीस रुपए का इंडस्ट्री का पी है, ठीक है। और यहाँ पर हम बात करें आर ओ सी, आर ओ ई ठीक नहीं है, आर ओ ई ठीक है फिर भी, और डिविडेंड देती नहीं है कंपनी। 28 का इसका इंट्रिंसिक वैल्यू है, ओके। और यहाँ पर हम बात करें बुक वैल्यू 14 की है, तो अच्छा खासा ये चला है, अच्छा खासा कंपनी ने यहाँ पर काम करके दिखाया है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं अच्छा खासा पैसा लोगों का बना है, जहाँ पर हम बाईस रुपए तेईस रुपए से बार बार इसे देते हुए नजर आ रहे हैं। बात करें यहाँ पर कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट्स तो बेकार हो गए, तो यहाँ पर देखिए अभी भी हाईएस्ट एवर कंपनी के रिजल्ट आए हैं, ठीक है। यहाँ पर आप देखोगे हाईएस्ट एवर ही कंपनी का operating profit margin, okay, as well as यहाँ पर ईपीएस, सब चीज यहाँ पर बढ़ती हुई नजर आई है, सब कुछ अच्छा नजर आया। ईयरली बेसिस पर कंपनी का परफॉर्मेंस देखिए, जो बिल्कुल गिर गया था वो यहाँ पर उठ के खड़ा हुआ और हाईएस्ट एवर ही यहाँ पर ऑल टाइम यहाँ पर चलता हुआ नजर आ रहा है। नेट प्रॉफिट की बात करें वो भी कंपनी का घाटे से यहाँ पर प्रॉफिट में आ रही है। रिजर्व्स कंपनी के बढ़ रहे हैं, बोरोइंग की बात करें कम होती हुई नजर आ रही है, और वर्किंग प्रोग्रेस में एक करोड़ रुपए लगा रखे हैं। कैश की बात करें छत्तीस करोड़ रुपए के आसपास का कैश भी पड़ा हुआ है, पॉजिटिव कैश फ्लोज है। और बात करें कंपनी की तो यहाँ पर देखिए प्रमोटर्स की होल्डिंग है ना जो यहाँ पर कम होती हुई नजर आई है। एक चीज यहाँ पर देखिए 62 से पहले 53 और 53 से यहाँ पर 49% की होल्डिंग हुई है। एफ आई की बात करें तो एफ आई भी यहाँ पर देखिए, एफ आई कुछ हिस्सेदारी जो यहाँ पर कम हुई थी वो यहाँ पर एफ आई ने यहाँ पर खरीदते हुए नजर आए थे, कुछ पब्लिक ने यहाँ पर खरीद ली थी, ठीक है। और यहाँ पर आप देखेंगे पब्लिक की हिस्सेदारी लगातार बढ़ रही है, और मैं हमेशा कहता हूँ जहाँ पर पब्लिक की हिस्सेदारी बढ़ रही है फिर यहाँ पर कहाँ से कॉन्फिडेंस आएगा। बेशक से एफ आई ने यहाँ पर हिस्सेदारी बढ़ाई है, बट स्टिल यहाँ देखोगे तो 35% से 43% की होल्डिंग पब्लिक की होती हुई नजर आई है। तो ये भी एक थोड़ा सा क्या है, नेगेटिव पॉइंट्स कहीं ना कहीं रहता हुआ नजर आता है। बाकी बाइंग सेलिंग यहाँ पर चलती रहती है, वो आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। अभी भी आप देखोगे तो लगभग इतनी इतने क्वांटिटी, ठीक है ना, यहाँ पर देखिए ट्रांसफर होती हुई नजर आई है इस पर्टिकुलर कंपनी के, जो कि 16 जनवरी और 22 जनवरी के आसपास है। तो ऊपर के भाव पे था, नीचे यहाँ पर अभी SHARE चलता हुआ नजर आ रहा है। तो गिरने के पीछे का रीजन क्या है, SHARE चल क्यों नहीं रहा, SHARE यहाँ पर गिरता हुआ क्यों नजर आ रहा है, इसके फंडामेंटल टेक्निकल फंडामेंटल तो हमने देखे कि अच्छे हैं, बट रीजन क्या है गिरने का और ये क्या SHARE भागता हुआ नजर आ सकता है, उस सब चीज का मैं जवाब अब देता हुआ नजर आ रहा हूँ। बट उससे पहले हमेशा रिक्वेस्ट करूंगा चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन, और बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, सिंपल सीखने के पर्पज से आपने लेना है। तो यहाँ पर देखिए कल वीडियो बनाई थी और मैंने आपको बताया था इन कंपनी में पैसा लगाने से पहले सोचना, हो सकता है इसमें बड़ा फ्रॉड, शायद आपके भाव भी ना आए, है ना। तो यहाँ पर हम बात करें तो इनमें मैंने एक कंपनी का जिक्र किया था जिसने यहाँ पर कुछ हवाला का पैसा ट्रांसफर होता हुआ नजर आया था, जो कि ब्लैक मनी जिसे हम कहते हैं, ओके। और वो मैंने आज जब यहाँ पर पढ़ रहा था इस पर्टिकुलर कंपनी पैरामाउंट के पास, तो समझ में आया कि पैरामाउंट ने, Paramount Communications ने यहाँ पर इस पर्टिकुलर SHARE में, ठीक है, हिस्सेदारी लेके इस पर्टिकुलर क्वार्टर में ली है। यहाँ पर देखिए जनवरी 2024, तो जनवरी 2024 में जेनिथ मल्टी ट्रेडिंग डीएमसीसी जो हमने यहाँ पर कल बातें करी थी, उन्होंने इस क्वार्टर में 1.72% की होल्डिंग लेते हुए नजर आए हैं। मतलब हवाला का पैसा, ब्लैक मनी इस पर्टिकुलर कंपनी में लगती हुई नजर आई है। और जब यहाँ पर पैसा लगा है तो मैंने कल आपको बताया था शायद इनके भाव भी ना आए, ठीक है। तो ये शायद एक प्रॉब्लम हो सकती है और नहीं भी हो सकती, ठीक है, दोनों चीजें हो सकती है। क्यों? क्योंकि पैसा लगाया, पैसा लगा दिया तो कंपनी बेकार होगी, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। पैसा लगाया कंप-, हाँ, अगर कंपनी का कोई इनसाइड मिला हुआ है और उस बेसिस पे यहाँ पर पैसा लगाया तो हो सकता है कि यहाँ पर कंपनी में प्रॉब्लम आ जाए। बट अगर कंपनी में पैसा नॉर्मल जैसे आप और मैं लगाते हैं, ठीक है, चलो मेरे पास पैसा पड़ा मैंने लगा दिया, ठीक है, मेरे प्रमोटर से कोई जानकारी नहीं है, मेरी किसी से कोई जानकारी नहीं है, मुझे कंपनी के फंडामेंटल अच्छे लगे, टेक्निकल अच्छे लगे, मैंने यहाँ पर पैसे लगा दिए, उस बेसिस पे यहाँ पर पैसे लगाए गए तो बात अलग है। बट अगर कोई भी एक पर्टिकुलर प्रमोटर्स या उसके डेजिग्नेटेड पर्सन कोई भी मिला हुआ है और उस बेसिस पे अगर यहाँ पर ये चीज हुई है तो फिर Paramount Communications भी लपेटे में आ सकता है, ठीक है ना। तो इस वीडियो को जाके देखना, और भी बहुत सारी कंपनी है और मैं रिसर्च कर रहा हूँ, अगर मिलेगा तो मैं और यहाँ पर बातें करूंगा। तो यहाँ पर टेक्निकल की बातें करें तो यहाँ पर देखिए पॉजिटिव मार्केट में भी अगर नीचे आया तो सबसे पहली बात तो ये नेगेटिव है। प्लस बात करें तो सपोर्ट को तोड़ चुका है, 200 डीएमए को तोड़ चुका है, जो कि अच्छी बात नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या नजर आता है, अगर यहाँ से बाउंस बैक हो गई तो अच्छी बात, अदरवाइज इकसठ रुपए और 52 रुपीज यहाँ पर नजर आता है। तो क्या अभी हाथ डालना चाहिए? तो अभी ही जब तक मामला सेलेक्ट नहीं आता, समझ में नहीं आता, तब तक मुझे लगता है कि बेफालतू में रिस्क लेने का कोई फायदा नहीं है, ठीक है।
एक बार इस क्वार्टर के रिजल्ट देख लेते हैं, फिर टेक्निकल एक्शन क्या होता है उस बेसिस पे हम यहाँ पर एक बार कोशिश करेंगे कि यहाँ पर एग्जैक्टली चल क्या रहा है, तब हम एक बार देख सकते हैं। तो यहाँ से रिवर्स हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, ऑपरेटर है, कोई भी कुछ भी कर सकते हैं। बाकी हम बात करें इस बेसिस पे नीचे आया है तो हो सकता है कि इस बेसिस पे नीचे आया हो। तो बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है। वीडियो अच्छी लगे लाइक कमेंट शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना। बाकी हम Paramount Communications की बात करें तो बाईस रुपए से देते आ रहे हैं और अच्छा खासा पैसा यहाँ पर बना है और बार बार हमने यहाँ पर भी लिया था, यहाँ पर भी लिया था, बीच में भी लिया था, यहाँ पर हमने स्विंग ट्रेड काफी बार किया। So thank you so much, God bless.